पहाड़ी बाइकर ने वहाँ से ड्रोन भेजा था एक दिन और वो यहाँ तक आया था।
एक चीज़ है, मनुष्य अपनी चीज़ों से कभी संतुष्ट नहीं होता है।
यहाँ पर ये सीढ़ी है शायद ऊपर जाने के लिए, ये दरवाज़ा रहा होगा।
हमारे यहाँ पे ज़्यादातर यही होता है कि रोटी दो आदमी ही मिलकर बनाते हैं।
हेलो जी, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे एक और नए ब्लॉग में उत्तराखंड के इन खूबसूरत पहाड़ों से। अभी सुबह सुबह जेठी भी चले गए अपने घर के लिए और वो गए नीचे नदी वाले रास्ते। नीचे नदी किनारे किनारे एक रास्ता जाता है ठीक आगे राउंड एक गांव के लिए, तो उसी रास्ते गए हैं। नमीश सुबह से मेरे पास बहुत सारे गुब्बारे दे रहा है, फुलाने हैं बल इनको, ले पकड़। होली समाप्त हो गई भाई, अब पिचकारी मारूंगा मैं, लो। और आजकल के बच्चों को बस फोन चाहिए, अरे बिना फोन के काम नहीं चलता है। चलो हाँ बंद करो, बंद करो। आप क्या देख रहे हो फोन पे?
फोन पे हल्क।
क्या हुआ हल्क? बस कार्टून और मार्वल के कुछ एक्टर हैं, उनको देखना है बच्चों का काम। हाँ? हाँ?
जिस हिसाब का आजकल ज़माना हो गया है, तो मैं एक बात बोलना चाहूँगा, कभी भी छोटे बच्चों को ऐसी चीज़ मत बताओ कि मतलब ये काम कर लो उसके बाद आपके पास फ़ोन दूंगा। आ, मतलब इससे ना उनको ऐसी आदत पड़ जाती है। मैं देख रहा हूँ आजकल के बच्चे, उनको अगर कुछ भी काम करवाना है तो सभी पेरेंट्स का यही रहता है कि ये कर लो उसके बाद मैं आपके पास फ़ोन दूंगा, और इससे उनको आदत पड़ जाती है और फिर वो आदत छुड़ानी बहुत मुश्किल हो जाती है। बच्चे भयंकर ही रोते हैं। और ये चीज़ मैं अपने चारों तरफ ऑब्जर्व कर रहा हूँ अभी, जब छोटे बच्चों के पास हर किसी के पास फ़ोन ही फ़ोन है।
आपको फ़ोन देखना अच्छा लगता है?
ना।
<laughs> देखो कितना चालू है, अभी ना बोल रहा है। और ये बिल्ली मैं बोलता हूँ ना, जब भी ये अपने घर में अकेली रहती है, ये सीधे मेरे यहाँ आ जाती है। नहीं नहीं नमीश नहीं, अरे छोड़ो छोड़ो। ये देखो कितनी प्यारी है। <laughs>
आज अनुज भी चला गया है अपनी नानी के यहाँ।
हमारे घर के ठीक सामने यहाँ पर है मनसूना, जो कि अभी हल्का धुंधला धुंधला दिखाई दे रहा है।
अनुज बचपन से अपने नानी के यहाँ ही रहा है। सातवीं क्लास तक उसने पढ़ाई भी वहीं की है मनसूना से। आठवीं से ही वो यहाँ पर आया है।
बाकी हमारे घर से सामने मनसूना की दूरी है पंद्रह किलोमीटर के आसपास। जो एरियल डिस्टेंस है वो लगभग चार से पाँच किलोमीटर के आसपास है। पहाड़ी बाइकर ने वहाँ से ड्रोन भेजा था एक दिन और वो यहाँ तक आया था, इसके आसपास तक आया था।
ये है मोलियार का टाइम। धीरे धीरे सभी पेड़ पौधों पे नई नई कोपलें आने लगती हैं और चारों तरफ अब हरियाली बढ़ने लगती है। कल वाले ब्लॉग में थोड़ा सा एडिटिंग में मिस्टेक हो गई थी।
ठीक इसी जगह पे आया हुआ था, सामने हमने गाय लगा रखी थी। मैं बोल रहा था कि हमने गाय वहाँ लगा रखी है, उनको ध्यान से देखना पड़ेगा।
आप में से कितने लोगों ने नोटिस किया उस चीज़ को?
कभी कभी ऐसी एडिटिंग मिस्टेक भी हो जाती हैं, चलो कोई नहीं। सामने धार में देखो एक अकेला सा घर दिखाई दे रहा है, वो एक्चुअली गौशाला है। और यहाँ ऊपर जहाँ ये बहुत सारे पेड़ दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ भी पहले बहुत सारे घर हुआ करते थे। इस जगह का नाम है बिरवन, लेकिन अब वहाँ कोई नहीं रहता है। और नीचे वाले खोले पे देखो डब्बू भी बैठ रखा है। डब्बू आजा। जैसे डब्बू को कहीं अपने साथ लेके जाओ, डब्बू खुश हो जाता है। हे। और यहाँ पर देखो हिसूल भी पकने लग गई है। ये हैं छोटे छोटे कुटमणे। ये है लाल हिसूल की झाड़ी। बचपन में इसको बहुत हम खाया करते थे, जहाँ जहाँ ये दिखती थी वहाँ वहाँ जाया करते थे। अब कुछ दिनों के बाद ये भी पक जाएगी। ये हैं जी बिरौन के खंडर, एक यहाँ पर है, एक ये यहाँ पर है और एक ये यहाँ नीचे भी है। जब से मैंने होश संभाला है तब से मैंने तो नहीं देखा यहाँ पर किसी को रहते हुए, लेकिन मेरे दादाजी बताते थे कि यहाँ भी लोग रहते थे। धीरे धीरे उन्होंने यहाँ इस जगह को छोड़ दिया और इसका एक रीज़न ये भी है कि लोग सुख सुविधाओं के पीछे भाग गए। ऊपर गांव तक रोड आए, फिर लोग रोड के नज़दीक चले गए और धीरे धीरे ये जगह उनको दूर लगने लग गई। धीरे धीरे यहाँ आना जाना कम हुआ, तो अब सब कुछ यहाँ ऐसे ही बंजर पड़ रखा है। यहाँ इन खंडरों के आसपास इतने सारे फलदार वृक्ष हैं, वो भी अब धीरे धीरे सूखने लग गए हैं। आड़ू हो गया, माल्टा, नारंगी, नींबू, अमरूद, सारे जितने भी मुझे दिखाई दे रहे हैं सब की टहनियाँ देखो सूख रखी हैं। कहते हैं जो ज़मीन एक बार बंजर पड़ जाती है उसमें जो फलदार वृक्ष हैं वो भी धीरे धीरे सूखने लगते हैं, क्योंकि उनकी केयर करने वाला भी फिर वहाँ पे कोई नहीं होता है। यहाँ इस जगह बचपन में बहुत बार आया करता था, लेकिन कभी भी ऐसे ढंग से ऑब्जर्व नहीं किया। यहाँ पर ये सीढ़ी है शायद ऊपर जाने के लिए, ये दरवाज़ा रहा होगा। और यहाँ भी एक खतरू टाइप का बना रखा है सामान सुमान रखने के लिए। और पता ये दो मंजिला मकान है, यहाँ से यहाँ तक एक मंजिल और यहाँ से ऊपर यहाँ तक दूसरी मंजिल। इसका मेन कारण ये है कि पहले ठंड की वजह से घरों की हाइट छोटी ही रखते थे। जिस किसी जगह पे भी लोग रहते हैं वहाँ पर वो अपने कुल देवता को स्थापित करते हैं। जो लोग यहाँ पर रहे होंगे उन्होंने यहाँ पर क्षेत्रपाल बाबा को स्थापित कर रखा है। क्षेत्रपाल बाबा का मतलब इस पूरे क्षेत्र के रक्षक, जहाँ पर भी ये लोग रहते हैं, इन्होंने अपनी रक्षा के लिए, विश्वास के लिए इनको यहाँ पर स्थापित किया और उनके परिवार वाले आज भी यहाँ पर कभी-कभी पूजा करने के लिए आते हैं। और ये घर देखो पूरे लकड़ी, पत्थर और मिट्टी से बनाए रहते थे। और इनकी दीवार तो मुझे लग रही है अब कच्ची होगी। एक कमरा, इसके नीचे भी दो कमरे रहे होंगे, एक ऊपर एक नीचे, यहाँ पर भी एक ऊपर एक नीचे। अब एक उधर साइड भी बना रखा है। एक चीज़ है, मनुष्य अपनी चीज़ों से कभी संतुष्ट नहीं होता है। जो लोग पहले यहाँ पे रहे होंगे कम सुविधाओं में भी एकदम खुश रहे होंगे, धीरे धीरे ज़रूरतें बढ़ी, सुख सुविधाओं के पीछे भागे और अभी भी जो सुख सुविधाएं उनको मिल रही होंगी धीरे धीरे उनसे भी मन हट जाएगा, उनसे और अच्छी इच्छा होगी। और एक टाइम ऐसा आएगा कि जो चीज़ अपने पास है भी पर्याप्त, वो भी कम लगने लगेगा। तो ये सच्चाई है जीवन की।
अब घर से मैंने आपको यही गौशाला दिखाई थी और इधर से नीचे ही पूरे हमारे खेत हैं। यहाँ से नीचे अभी बंजर नहीं हुए हैं, यहाँ से ऊपर थोड़ा बहुत ही पूरे बंजर कर दिए लोगों ने। और हमारा घर है वो ठीक सामने पे। चलिए जी घर में पहुँच गए हैं। यहाँ पर रिंकी और निशी बैठे हुए हैं। आप क्यों नहीं आई मेरे साथ घूमने के लिए? हाँ मैं तो घूमने गया था, मैं और डब्बू।
कहाँ घूमने?
ये देखो डब्बू को थकान भी लग गई। प्रदीप मार्केट गया था, प्रदीप से मैंने एक लाइटर मंगाया है, हमारे घर का लाइटर ख़राब हो गया था, और साथ में पानीपुरी भी मंगाई है। घर में आ गया हूँ और अभी हमारा यहाँ पे खाना बनने लग गया है। माँ और पापा जी आज गोंडार गांव गए हैं, वहाँ पर किसी रिश्तेदार के यहाँ। माँ यहाँ पर रोटी बना रही है और आज हेल्प कर रही है रिंकी। हमारे यहाँ पे ज़्यादातर यही होता है कि रोटी दो आदमी ही मिलकर बनाते हैं। जब माँ और बड़ी माँ रहते हैं घर में तब दोनों बनाते हैं। आज माँ नहीं है घर में तो आज रिंकी मदद कर रही है। रात के अभी साढ़े नौ होने वाले हैं। आजकल आईपीएल मैच की वजह से वीडियो एडिट थोड़ा लेट से हो पा रही है, क्या करें, आदत सी लग गई है। फिलहाल इस वाले ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड, बाय।